तो हेलो गाइस, कैसे आप सभी लोग, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल A.F.GAMER पे। तो गाइस आज हम लोग दोबारा से खेलने जा रहे हैं Hitman Absolution. तो लास्ट एपिसोड में आप लोगों को याद ही होगा कि किस तरह से मैं गया था ब्लैक वाटर पार्क, वहाँ होटल में जो हमें इंटेल मिला था कि विक्टोरिया वहीं पर है एंड dexter भी वहीं पर है। अ, इस वजह से हम वहाँ गए थे, हमें वहाँ पे वो लोग मिले भी, मगर अफसोस हम थोड़े से लेट हो गए और वो वहाँ से भागने में कामयाब रहा। मतलब पूरी तरह से तो नहीं, मगर काफ़ी हद तक वो भाग चुका है। एंड उसे हमें, उसने हमें रोकने के लिए वहाँ अपनी सेक्रेटरी, उसका नाम मैं भूल रहा हूँ, उसे वहाँ पे रोक कर रखा था, मगर हमने उसे भी मार गिराया। एंड अब हम उसके आगे कंटिन्यू करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के लेट्स बिगिन। हमारा गेम चालू हो चुका है और ये काफ़ी अलग सी स्टार्ट है इसकी। ये हम हाँ ब्लैक वाटर पार्क के ही छत पर, छत का व्यू है ये, आ, क्योंकि वो बिल्डिंग भी काफ़ी ओ हो हो, मैं लिटरली इसे ढूंढ नहीं पाया। ये रहा हमारा भाई, मतलब हिटमैन। तो मैं कह रहा था हाँ वो बिल्डिंग इतनी ऊंची है कि सही में वो ऐसे बादलों में गुम हो चुकी है। लेट्स सी कि क्या होता है। तो हाँ वो इसी छत पे जो हेलीपैड है वहीं पर है Dexter and Victoria of course. तो अब हमें उन्हें ढूंढना है एंड dexter को मार गिराना है। और देख लो यहाँ पे काउंटडाउन भी आ चुका है। Let's go eliminate Blake Dexter of course. वही काम के लिए हम पिछले कई दिनों से भटक रहे हैं यहाँ वहाँ। और देख रहे हो कितना मतलब धुआं ही धुआं है, मतलब कोहरा याद आ गया वो। <laughs> चलिए ठीक है, तो इतना कोहरा है कि ना वो लोग हमें देख भी नहीं पा रहे, बट सस्पिशन जग सकता है, इसके लिए हम इतना ज़्यादा ओपनली नहीं भटकेंगे, थोड़ा बहुत तो रहना ही पड़ेगा ना।
Blowing up your own building to stop one guy? Boss is starting to slip.
और देखो यहाँ पे टाइमर आ चुका है, चार मिनट का ही टाइम है हमारे पास में सिर्फ यहाँ पे से बच के जाने के लिए। और ये सीढ़ियों पे अगर मुझे चढ़ना है तो यहाँ से जाना होगा। बे मतलब कि किलिंग नहीं करेंगे क्योंकि देख सकते हो चार मिनट है और मुझे I don't think कि मतलब मुझे आइडिया नहीं है कि कितना दूर तक जाना है मुझको। पहले ये चेक पॉइंट, ठीक है। हाँ मैं कह रहा था मुझे ये आइडिया नहीं है मुझे कितनी दूर तक का जाना है, इसलिए मैं इन सबको इग्नोर करता हुआ जा रहा हूँ और अपने अपनी इंस्टिंक्ट्स पे जा रहा हूँ। लाइक गेम के यूज़ भी बहुत कम कर रहा हूँ। यहाँ पे ये क्या है?
Attention Alpha Unit, proximity mines are rigged throughout sectors A and C.
okay
Watch your steps.
We don't want a chain reaction on our hands. Over.
Okay तो यहाँ पे प्रॉक्सिमिटी माइंस है, यानी कि अगर मैंने उस पर पैर डाला तो एक साथ में सब फट सकते हैं, तो इसके लिए मुझे इस तरह से ही आगे बढ़ना होगा। आ, एक सेकेंड, ये ऐसे, ये जो येलो येलो एरिया देख रहे हो आप, उसमें मुझे जाना बिल्कुल नहीं है, वरना वही फटने वाला हूँ मैं। Three thirty, okay okay okay, time काफ़ी कम है। और यहाँ पे चेक पॉइंट, नाइस। कहीं से तो चिल्लाने की आवाज़ आई मुझे, आई थिंक वो विक्टोरिया की थी। ओके, dexter की भी आवाज़ आ गई मेरे को, ये पक्का dexter की ही आवाज़ थी। ये यहाँ से तो जाने का कोई रास्ता है नहीं। एक, ओके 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 ओके, दिख गया, समझ गया। यहाँ से ये टाप कर जाना मुझे, एक सेकेंड, ठीक है। और यहाँ से नीचे, ठीक है। तो यहाँ से तीन मिनट ही बाकी है। आई थिंक मेरा हो जाएगा, मैं पहुँच चुका हूँ। हेलीकॉप्टर यहीं पर है, तो हेलीकॉप्टर यहाँ पे, तो dexter भी यहीं पे कहीं होगा आसपास। तो ऊपर यहाँ से हाँ सही जा रहा हूँ मैं, ठीक है। बट सीढ़ियाँ सीढ़ियाँ कहाँ हैं? एक, ओके, यहाँ पे से डायरेक्ट चढ़ सकता हूँ मैं, ओके। <clears throat> हाँ तो हो गया। अरे क्या बात है, काफ़ी आसानी से हो गया। और ये रहा dexter, हाँ बराबर, उसका नाम लैला था। And dexter एलिमिनेटेड, वो काफ़ी आसानी से हो गया ये वाला। हाँ काफ़ी ज़्यादा आसान था ये तो। फिर ये लास्ट इसमें कर लिया होता मैंने। एक सेकेंड रुको, कुछ ना कुछ और होगा इसमें, I am sure कुछ ना कुछ होगा। एक सेकेंड, कंटिन्यू। हाँ मैं इतना छोटा तो नहीं हो सकता था कोई मिशन।
I'm sorry. You're safe now.
ओके तो फाइनली dexter मारा जा चुका है एंड uh, हमने विक्टोरिया को वापस uh, मतलब वो किडनैप हो गई थी तो हमें उसे वापस ढूंढ लिया, उसे पकड़ लिया,
Come on.
रेस्क्यू हो चुकी है एंड अब हम जा रहे हैं।
Let's go.
बट अगर आपको लग रहा है यहीं पर एंड है तो बिल्कुल नहीं गाइस, इसका एक पार्ट और होगा और वो ये है कि आप लोग कुछ लोग समझ गए होंगे, Benjamin Travis, उसने जिस तरह से आ, हमें धोखे में रखा था, हमारे हाथों डायना का मर्डर करवाया उसने, and उसी ने विक्टोरिया को एक्चुअली किडनैप भी करवाने की कोशिश किया था, वो ही dexter की मदद भी कर रहा था काफ़ी हद तक।
If you read this letter, I am most likely dead. You will have shot me for a traitor, and Travis will have won. Do not let him have the girl as well. Travis's division was conducting genetic experiments without the agency's knowledge, and Victoria was their crowning achievement.
तो अब देखो ये डायना वही बता रही है,
Give her the choice you never had.
देख सकते हो।
Protect Victoria
तो अब उसने इतना सब कुछ किया है तो हमें उसे मार गिराना होगा।
and kill Benjamin Travis.
तो अब हम वही करने जा रहे हैं। तो आप लोगों ने जैसे सुन ही लिया था कि बेंजामिन ट्रेविस ने कितना मतलब उसने ना गैर कानूनी काम में वो लगा पड़ा, इसलिए डायना ने उसको मारा था, आ, मारने की कोशिश की थी। तो अब हमें उसे मारना है, लेकिन आप लोग यहाँ पे देख सकते हो एक वहाँ है, वहाँ है, वहाँ है, इतने सारे गार्ड्स है और हमें उस गेट तक पहुँचना था, मतलब उस गेट तक पहुँचना है, था नहीं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे, ओके अगर मैं उसे शूट करता तो सब वहीं पे देखने लग जाते, लेकिन वो स्टेल्थ नहीं होता, तो हमें स्टेल्थ तरीके से जाना है। तो मैं इनको नहीं मारूंगा, इनकी भी क्या गलती है, ये लोग तो सिर्फ ऑर्डर्स फॉलो कर रहे हैं। कट। तो आप लोगों ने जैसे सुन ही लिया था कि बेंजामिन ट्रेविस कितने इलीगल काम कर रहा था, इस वजह से डायना ने, मतलब डायना वेंट रोग और वो इनके ख़िलाफ़ हो गई, एजेंसी के ख़िलाफ़। अब हमें उसे मारना है और हमें उस गेट के थ्रू जाना है। मगर आप यहाँ पे बंदे तो देख ही सकते हो कितने सारे यहाँ वहाँ यहाँ वहाँ भटक रहे हैं। तो let's see कि क्या होता है। <clears throat> तो मैं इन सबको मारूंगा नहीं, या कोशिश करूंगा कि काफ़ी हद तक का कम लोगों को मारूं, ताकि हमारा ये मिशन काफ़ी ज़्यादा ना स्टेल्थ तरीके से पूरा भी हो जाए और किसी को ख़बर भी ना पड़े इस बात की, और हम इजीली जीत भी जाए। तो यहाँ पे यहाँ से यहाँ से उतर सकता हूँ मैं? नहीं, और वो ऐसे उतरता उतर सकता तो काफ़ी आसान होता, कि काफ़ी ज़्यादा घूम घूम कर जाना पड़ रहा है सब जगह। अब ये बंदा यहाँ से हटे तो मैं आगे बढ़ूँ, ठीक है, ओके ओके, काफ़ी आराम से भाई। <clears throat> ये एजेंसी के कैंडिडेट ऐसे है ना, मतलब सारे एजेंट्स कैंडिडेट नहीं, एजेंट्स ऐसे है कि इनके मैं सामने से निकल जाऊँ इनको पता भी ना चले। क्या ही जा रहा है ये, कितने बेकार एजेंट्स खड़े करे इन लोगों ने। एक से यहाँ पे गन है एक, हाँ, तो इनसे तो लाख गुना ज़्यादा बेटर मैं ही हूँ, मतलब वैसे भी हूँ ही, मतलब मैं इन द सेंस हिटमैन की बात कर रहा हूँ, मैं एजेंट 47 की बात कर रहा हूँ कि ये इतनी स्टेल्थ तरीके से करता है सब कुछ एंड uh, किसी को पता ही नहीं होता है इसकी प्रेजेंस का, तो वो काफ़ी बढ़िया होता है। और ये पहुंच गया मैं गेट तक। ओ ओ ओ ओ ओ ओके ओके ओके, जल्दी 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 जल्दी, ओके ओके ओके, बच गए बच गए। That was really close. Locate Jade. Okay, बेंजामिन ट्रेविस की सेक्रेटरी।
The real reason Burnwood went rogue, your little science project, every
nice. तो <clears throat> उसने भी उसका साथ दी तो ऑफ कोर्स उसे भी मरना ही चाहिए।
dead woman.
But वो है कहाँ पे, मतलब वो काफ़ी ज़्यादा भूल भुलैया ऐसा रास्ता है एंड यहाँ पे क्या ये एजेंट्स काफ़ी सारे हैं, इसलिए मैं ऐसी ओपन या सडन मूव नहीं कर रहा हूँ। थोड़ा बहुत है ना एरिया हल्का सा स्काउट करके खेलना ज़्यादा आसान होता है। और ओके द टनल को ओके, तो अगर मैं यहाँ से जाऊँगा तो कुछ होगा तो नहीं ना। यहाँ पे अगर मैं प्लांट कर दूँगा चार्जेस तो ये टनल बंद हो जाएगी, लेकिन मेरा आने जाने का रास्ता भी बंद हो सकता है, जो कि मैं नहीं चाहता हूँ। हमारी टारगेट वहाँ बीचों बीच खड़ी है, मगर यहाँ पे चारों तरफ एजेंट्स है।
Don't push me, Doctor.
ये दीवार की वजह से मुझे क्लियर व्यू नहीं मिल रहा है। मेरे पास एक स्नाइपर तो है, तो अगर मुझे एक हल्का सा भी ना एक अच्छा सा व्यू मिल जाए तो मैं उसे यहीं से खड़े खड़े मार सकता हूँ। मगर दिक्कत ये है कि वो थोड़े से नीचे की तरफ खड़ी है और यहाँ पे ये दीवार आ रही है काफ़ी ज़्यादा, तो वो प्रॉब्लम हो रही है। Okay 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 Jade हाँ वही मिल गई है मुझे, तो वो कब से मिल चुकी थी वो, बट वही दिक्कत है ना, गैसोलीन ऑयल है मेरे आसपास में कहीं तो उसका। ओके वो ऊपर आ रही है और वो इसी तरफ में है। यहीं से मार दूँ क्या इसे? मार देते, किसी को क्या पता चलेगा। ओके डन। अब फटाफट से यहीं पे एक रास्ता जा रहा है, यहाँ से यहाँ से यहाँ से छुप के। एक सेकेंड,
Be advised, killer is hiding. I do not have a visual.
<laughs> तेरे पीछे से जा रहा हूँ मैं, कमाल है। ठीक है, तो हमने जेड को भी काफ़ी ज़्यादा आसानी से आ, मार दिया। अब हमें मारना है बेंजामिन ट्रेविस को, जिसके लिए हम यहाँ पर आए थे। ये लोग भी क्योंकि इन लोगों ने क्या कहते उनका काफ़ी ज़्यादा साथ दिया था, इसके लिए इन लोग मारे जा रहे। और मैंने अभी नोटिस किया बर्नवुड फैमिली टोम, ये उनका पर्सनल कुछ है। ठीक है, तो ओके एलिमिनेट द प्रेयर, हाँ वही कह रहा था, ये I think so elite soldiers है।
तो यहीं से मार सकते हो क्या? एक दो तीन तीन यहाँ, वो तो दिख रहा है ऊपर भी, मगर वहाँ पे लेज़र्स भी दिख रहे हैं मुझे साथ ही में। और यहाँ पे भी सीढ़ियों पे मुझे आई थिंक लेज़र दिख रहे हैं। सामने ये मरेगा क्या? नहीं नहीं नहीं, नहीं आसानी से ऐसे थोड़ी ना मार सकते। तो उधर सीढ़ियों पे लेज़र्स है, इसके लिए हम दूसरे रास्ते से जाना होगा हमें। यहाँ पर भी एक है, इस तरफ से नहीं जाना है, इस तरफ से। ओके, तो यहाँ पर इस सीढ़ियों पे भी लेज़र है, इन सीढ़ियों पर। तो यहाँ पे ऐसे लेज कर सकते हैं, ठीक है, नाइस। एक सेकेंड, लेज। तो एक बंदा यहीं पर है। लेट्स गो कि यहाँ पे लेज़र, अच्छा हुआ मैं यहाँ से नहीं गया। तो ये बंदा भी यहाँ से तो नहीं जाएगा, इतना तो है। और वहाँ पर आगे भी एक लेज़र है, तो मुझे तुरंत ही इसे एक से, ये एक बार रुक जाए बस। ओ ओ ओ ओ, हाँ, मुझे लगा आई हैड बट ठीक है, एलिमिनेटेड। ओके नाइस, स्पॉटेड था लेकिन ठीक है कोई नहीं। यहाँ पे ओके नाइस, छुपाने की भी जगह दिख गई थी। ये गया आसानी से, ये पहला गया। अभी दो और है, अब देखते हैं कि उनको कैसे मार गिराया जाए। गन उठा लेता हूँ मैं, नहीं उठा सकती, ठीक है। आ, एक तो गया, दूसरे वाले ने मुझे अभी स्पॉट किया, मतलब पूरी तरह से तो नहीं मगर फिर भी। हाँ, ओके यहीं पर है वो, यहीं पे आ रहा है क्या वो? नहीं, नाइस। इनके स्पेसिफिक एरियाज है कि यहाँ से यहाँ तक ही वो देखेंगे, वहाँ से वहीं तक देखेंगे। तो इसके लिए गन की पिस्टल मिल गई है, गन की गोलियाँ मिल गई है। ये भी चल रहा है, अगर इसको भी मैं उसी की तरह करूँगा तो वो दूसरा वाला देख लेगा। एक सेकेंड, ठीक है। तो ये वाले को मारते हुए तो किसी ने नहीं देखा, मतलब इस वाले ने मुझे देखा तो नहीं, मगर इसे छुपाया कहाँ जाए। यहाँ पे कुछ है नहीं, यहाँ पे कुछ भी नहीं है, तो इसे ले जाते हैं वही उसी की तरफ छुपाना। ओ, ओ ओके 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 ओके, बच गया। तो इसे भी वही उसी के पास में ले जाकर छुपा देते। छुपाने से होगा ज़्यादा कुछ नहीं, हमारे ही चांसेस बढ़ जाएंगे बचने के। लाइक कोई और स्पॉट नहीं करेगा इसको। एंड मैं इसे इसी ही झाड़ियों से, दीवारों से छुपा छुपा कर लेकर आ चुका हूँ, ऑलमोस्ट पहुँच चुका हूँ। ये एक कट और बाकी है।
ठीक है, यहाँ तक तो पहुँच गए हैं। अब यहाँ पे वो नहीं देखेगा, वो यहाँ पे मैं एकदम ओपनली भी इसको छोड़ दूंगा तो भी वो नहीं देखेगा, लेकिन फिर भी हम उसे अंदर छुपाएंगे सो that कि हमें थोड़े बहुत पॉइंट्स भी मिल जाए और चांसेस भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाए कि वो कोई हमें देखे नहीं। ठीक है, ओके, अब हम यहाँ पे छुप भी नहीं सकते हैं एंड किसी को छुपा भी नहीं सकते एंड ठीक है, कोई बात नहीं, हमें किसी को छुपाना है भी नहीं, इकलौता वो बचा है। ओके। <clears throat> जितनी आसानी से dexter मरा था उससे कई गुना ज़्यादा आसानी से बेंजामिन मर रहे। बस फ़र्क ये है कि बेंजामिन को मारने, अभी इसे मारने के टाइम पे तीन फेजेस आए हमारे सामने के, पकड़ा गया। ओ तेरी भाई क्या चला रहा है वो। इसे ऐसे ही वन ऑन वन लेने के ट्राई करते हैं। वो भी उधर है, मुझे पता है कि वो उधर है, बट उसे पता नहीं है कि मैं वहाँ से हट चुका हूँ। अब उसे पता चल गया है। नाइस, ये कवर लेना है ना बहुत ज़्यादा बेकार चलता है हमेशा। वो भाई गर्दन पे गोली खाई है उसने, फिर भी वो ज़िंदा है, कमाल है। हाँ, क्योंकि वो अकेला बचा था इसके लिए मैंने उसे ऐसे ही मार गिराया, मैंने वो नहीं किया। तो इसे छुपा कर सौ पॉइंट्स और ले लेते, फिर हम आगे बढ़ेंगे। पूरा मूड बिगड़ गया इसका। चलो ठीक है, कोई नहीं, इसकी तो ज़िंदगी बिगड़ी हुई है अभी। डॉग्स बोन है, मतलब उठा तो लिया लेकिन छोड़ो। तो अब मुझे जाना का, यहाँ पे दो दो एग्जिट पॉइंट्स दिख रहे हैं मुझे। ये तो छुपने का एरिया है, वहाँ से मैं आया हूँ। यह छुपने का एरिया। ओके, मुझे ऊपर जाना चाहिए क्या? एक सेकेंड, ये भी छुपने का एरिया है, यहाँ पे कोई लेजर्स नहीं है। यहाँ से लेज करके ओके, तो मैं इन्हें बिना मारे भी आ सकता था, लेकिन क्योंकि अब हमारा मिशन था कि हमें मारना है तो इसलिए मैंने मार दिया इन्हें। बाकी ऐसा कोई ख़ास रीज़न नहीं था इन्हें मारने का। ये लोग बाद में हमें परेशान कर रहे होते, इसके लिए फिर हमने अभी पहले ही इन्हें मार दिया ताकि फिर आ, कुछ हो नहीं। प्लांट अच्छा है, मैंने उठा लिया था। Driver block the door. Okay, कोई नहीं, मेरे पास मेरे नेड है, I mean explosive है।
ठीक है। और ये मैं मुझे गन लेना था, मैंने हड्डी लेके घूम रहा हूँ। ये रहा बेंजामिन ट्रेविस। डोर ब्लॉक करेगा ना भाई। और ये dexter,
You did get it, did you, you big bald fuck?
sorry about the language.
She was made to be a killer, just like you. It was gonna be perfect.
मार के ख़त्म करो यार इसको।
Just tell me, did you kill her? Diana, is she really dead? You will never know.
Okay, तो इसने एक क्वेश्चन हमारे सामने खड़ा कर दिया है, क्या डायना असल में मरी है भी या नहीं? गुड, ये तो हम अगले पार्ट में ही पता कर पाएँगे। एंड यही इसी के साथ में हमारा गेम यहाँ पर एंड होता है। ये थोड़े बहुत एंड के क्रेडिट सीन्स है, एंड सीन्स है, वो देख लीजिए। ये वो लॉकेट जिस वजह से ये पूरा क्या कहते हैं कारण, मतलब पूरी प्रॉब्लम हुई।
Diana. Do what you have to do.
डायना और विक्टोरिया, ये हम। तो ठीक है गाइस, अगर आपको ये एपिसोड पसंद आया हो तो जल्दी से जाके इस, अ, एपिसोड को लाइक एंड शेयर कर देना, और अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड नोटिफिकेशन बेल भी दबा देना ताकि आपको मेरे सारे अपकमिंग वीडियोस के बारे में पता चलते रहे।
Excellent work 43. The money's been wired to your account. Welcome back. And thank you.
एंड, अ, ये सीरीज़ तो यहाँ पे ख़त्म होती है, लाइक द Hitman Absolution अब ख़त्म होता है। आप लोग मुझे कमेंट करके ये बात ज़रूर बताना कि आपको ये, अ, वीडियो कैसी लगी और आप लोग आगे कौन सी Gameplay सीरीज़ देखना पसंद करोगे, एंड मैं ट्राई करूँगा कि उसी की Gameplay सीरीज़ आप तक पहुँचा सकूँ जल्द से जल्द। तो ठीक है गाइस, आज के लिए बस इतना ही। मिलता हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।